Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज इस वीडियो के दौरान हम Fundamentals Of Soil Science में soil orders के बारे में बात करने वाले हैं। यानी हमारा टॉपिक जो है वो है characteristics and properties of soil orders. Soil orders जो होते हैं वो नंबर में 12 होते हैं। ये पिछले वीडियोस में मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। soil orders का नंबर कितना है, 12 है। और उन 12 soil orders को हम एक सीक्वेंस में याद रखने के लिए, सीक्वेंस में या फिर हम कह सकते हैं उनके नाम याद रखने के लिए एक लाइन को याद रखते हैं। लाइन जो है वो आपने बहुत फेमस है, सुन रखी होगी कि ए वेगामी हाउस, है ना, ए वेगामी हाउस, अवागामी हाउस, किसी तरह से भी प्रोनाउंस कर लीजिए। यहाँ हर एक अल्फ़ाबेट जो है वो किसी एक soil order के नाम को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो soil taxonomy के अंदर जो soil orders हैं वो 12 हैं और वो 12 क्या हैं उन्हें हम एक अल्फ़ाबेट के रूप में याद रख सकते हैं, जिनमें हम ए का मतलब समझते हैं एल्फीसोल, वी का मतलब समझते हैं वर्टिसोल, अब एक और ए का मतलब समझते हैं एरिडिसोल, फिर आगे एक और ए भी आ रहा है जिसका मतलब एंडीसोल है, है ना। अब यहाँ आगे पीछे अगर आप याद रख लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ये बस ट्रिक एक तरह से याद रखने के लिए है इन 12 नामों को, है ना। तो फिर ये ए, यहाँ पे एक एंडीसोल, एक एरिडिसोल, एक एल्फीसोल है। वी का मतलब वेरी, हम देखा वर्टिसोल है, जी फॉर गेलीसोल है, एम फॉर मॉलीसोल है और I for Inceptisol है, राइट। एच फॉर हिस्टोसोल है, ओ का मतलब ऑक्सीसोल है, साथ में यू का मतलब Ultisol है, एस का मतलब स्पोडोसोल है और लास्ट में ई का मतलब क्या है, ई का मतलब एंटीसोल है, है ना। हो सकता है ये नाम तो आप ऑलरेडी जानते होंगे। तो इन नाम के अंदर हर एक की कुछ अपनी अपनी एक प्रॉपर्टीज़ हैं जिनके ऊपर सीधा क्वेश्चन हमसे पूछ लिए जाते हैं, है ना। तो आज हम इस वीडियो के दौरान छः, मतलब इन 12 में से 6 soil orders के बारे में अच्छे से बात करने वाले हैं। वो कौन से छः हैं? तो Alfisol, Vertisol, Aridisol, Gelisol और साथ में Mollisol और Inceptisol. तो इन छः soil orders के बारे में इस वीडियो के दौरान हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो के नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बचे हुए जितने भी, यानी ये हाउस पूरा जो बच गया है ना, पूरा घर जो बच रहा है एक तरह से, उसको हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। ओके, साथ ही soil taxonomy, साथ में डोकोचाइव और साथ में मॉडर्न classification सिस्टम्स जो थे, अर्ली classification सिस्टम्स जो थे, साथ में डायग्नोस्टिक होरिजन्स जिनमें एपीपेडॉन, एंडोपेडॉन, इन सब चीज़ों के बारे में भी अगर आप जानकारी जानना चाहते हैं, आप उनके बारे में पढ़ना चाहते हैं, उनके ऊपर भी मैं वीडियोस बना चुका हूं। अगर वो वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं।
तो चलिए इस वीडियो के सबसे पहले soil order के बारे में बात करते हैं, जो कि है वर्टीसोल्स। अब वर्टीसोल्स के अंदर सबसे द मोस्ट फेमस लाइन जो आप जानते ही होंगे कि ये किसको रिप्रेजेंट करती हैं, ये Black cotton soil को रिप्रेजेंट करती हैं। Black cotton soil जिन्हें रैगर भी कहा जाता है, रैगर Black cotton soil को कहते हैं। Black soil को Black cotton soil क्यों कहते हैं? क्योंकि कॉटन के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है ये soil, इसलिए इन्हें हम कहते हैं Black cotton soils, है ना। ये तो आप जानते ही होंगे। अब दूसरी चीज़ ये कि ये लैटिन वर्ड से आया है वर्टोसोल, वर्टिसोल, जिसमें वर्टो जो है एक लैटिन वर्ड है, इसका मतलब होता है टर्न। टर्न मतलब टर्निंग होना, टर्निंग होना। तो इससे एक प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको याद होनी चाहिए कि these soils have self mulching capacity. इनके अंदर सेल्फ मल्चिंग कैपेसिटी होती है टू आर्जिली, ड्यू टू आर्जिली पीडोटर्बेशन। किसकी वजह से? आर्जिली पीडोटर्बेशन की वजह से। आर्जिली पीडोटर्बेशन, पीडोटर्बेशन वाला जो वीडियो था उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि भाई पेडोटर्बेशन हम देखते हैं चार तरह का होता है, है ना, जिसके अंदर हमने देखा था फ्लोरल जो पौधों वगैरह की वजह से हो रहा है, प्लांट्स वगैरह की वजह से, फॉनल जो कि एनिमल्स वगैरह की वजह से हो रहा है, आर्जिली, आर्जिली जिसके अंदर हमने देखा कि क्ले की खुद की ही कोई ना कोई अपनी ऐसी प्रॉपर्टी है, है ना, कि soil की किसी होरिजन्स में ही ऐसी प्रॉपर्टी है कि अपने आप ही क्या हो रही है, इनके अंदर मिक्सिंग हो रही है। पेडोटर्बेशन का मतलब ही यही होता है soil की मिक्सिंग होना। तो इसी वजह से हम इन्हें कहते हैं ये सेल्फ मल्चिंग कैपेसिटी रखने वाली सॉइल्स हैं। इन्हें आप ज़रूर याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब इनके अंदर सेल्फ मल्चिंग कैपेसिटी होती है तो मतलब इनके अंदर आ, देख रहे हैं कि मिक्सिंग हो रही है, तो इनके अंदर आइलुविएशन और एलुविएशन जैसे होरिजन्स हम नहीं देख पाते। आइलुविएशन एलुविएशन मतलब क्या, ऊपर वाला आप जानते ही हैं इन टर्म्स का मतलब। आइलुविएशन मतलब जब ऊपर से कुछ नीचे आके जमा हो जाए तो इस होरिजन को आइलुवियल होरिजन कहते हैं, जिसमें से निकल के आया है उसे एलुवियल होरिजन कहते हैं। तो अब ये तो सब कुछ उलट पुलट ही हो रहा है, इसके अंदर मिक्सिंग हो रही है, तो फिर क्या आइलुवियल क्या एलुवियल, है ना। तो इसके अंदर इस तरह के होरिजन्स नहीं देख पाते, ऑब्जर्व नहीं कर पाते हम। तो हम देखते हैं these soils have swelling and shrinkage capacity. इस चीज़ को आप समझ सकते हैं ऊपर वाली लाइन से कि भाई ये मिक्सिंग हो किस वजह से रही है, कारण क्या है इसके पीछे का। ऐसे तो लिख दिया आर्जिली पेडोटर्बेशन है, ये टर्बेशन हो क्यों रहा है? जैसा कि मैंने आपको बताया कि इन क्ले के अंदर खुद की ही अपने आप में एक प्रॉपर्टी है जिसको हम कह रहे हैं स्वेलिंग एंड shrinkage. स्वेलिंग मतलब पानी आ गया, मॉइस्चर मिल गया तो स्वेल हो जाओ, और पानी निकल गया तो श्रिंक हो जाओ। अब हम ये कह रहे हैं ये भी किसकी वजह से हुआ श्रिंकेज, और हम देखते हैं स्वेलिंग किस कारण होती है, तो डोमिनेंट मिनरल्स के कारण होती है, जो कि है montmorillonite and vermiculite. Montmorillonite two ratio one के अंदर हमने देखा था एक्सपेंडिंग टाइप का क्ले मिनरल होता है।
अब वो क्ले मिनरल्स वाले वीडियो आपने देखे हो तो अच्छी बात है, नहीं देखे हो तो आप उन्हें देख सकते हैं, उनका लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। तो वहाँ हमने जाना था मॉन्टमोरेलोनाइट और वर्मिकुलाइट दोनों ही स्मेक्टाइट ग्रुप के अंदर आते हैं। ये स्मेक्टाइट ग्रुप के अंदर कैपेसिटी होती है स्वेलिंग और shrinkage की। तो इतनी सारी प्रॉपर्टीज़ आपस में एक तरह से रिलेटेड हैं, सीधे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो स्मेक्टाइट ग्रुप या मॉन्टमोरेलोनाइट और वर्मिकुलाइट। अच्छा, वर्मिकुलाइट जो होता है वो लिमिटेड एक्सपेंडिंग होता है, उसमें ज़्यादा एक्सपेंडिंग नहीं हो पाता, क्योंकि उसमें कहीं ना कहीं आपने जाना था कि लेयर्स के बीच में पोटेशियम आ जाता है, तो पोटेशियम की वजह से वो ज़्यादा एक्सपेंड नहीं हो पाता। खैर वो सब बातें हम अंदर डीप में नहीं जाएंगे, लेकिन अभी हम ये समझ रहे हैं कि वर्टिसोल्स के अंदर क्या होता है, टर्निंग प्रॉपर्टी होती है। वर्टिसोल में टर्निंग, टर्निंग किसकी वजह से, आर्जिली पेडोटर्बेशन का कारण क्या है, स्वेलिंग एंड shrinkage का कारण क्या है, मॉन्टमोरेलोनाइट एंड वर्मिकुलाइट। डन है। आगे बढ़ते हैं कि deep cracks are associated with gilgai micro relief. यहाँ डीप क्रैक्स भी देखे जाते हैं, क्योंकि अगर इनमें से मॉइस्चर निकल जाएगा तो ये जब श्रिंक होंगी तो कहीं ना कहीं इनके अंदर क्रैक्स देखे जाते हैं। तो डीप क्रैक्स भी एक अच्छी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी आपको याद रखनी है विथ गिलगाई माइक्रो रिलीफ। गिलगाई वास्तव में एक छोटे गड्ढे के लिए टर्म यूज़ की जाती है जहाँ बारिश का पानी इकट्ठा हो सकता है। तो ये गड्ढा छोटा सा क्यों बन सकता है ज़मीन पर, तो हम देखते हैं इसी वजह से, स्वेलिंग और shrinkage की वजह से। मतलब soil की नीचे वाली लेयर ऊपर आना चाह रही है, ऊपर वाली नीचे आना चाह रही है, तो उस वजह से रिजल्ट के रूप में हम देखते हैं कुछ छोटे छोटे से गड्ढे से बन जाते हैं जिन्हें गिलगाई माइक्रो रिलीफ कहते हैं। साथ में हम एक प्रॉपर्टी और भी याद रखते हैं, slick and slides, intersecting slick and slide. मतलब इनको जब हम देखेंगे Black soil को ऊपर उसमें से स्मूथ ऐसे लीनियर स्ट्रक्चर सा नजर आता है। मेरी कोशिश है स्क्रीन पर एक फ़ोटो अवेलेबल हो जाए जिससे आप इसको याद रख सकें कि ये स्लिक एंड स्लाइड्स वाला कैरेक्टर भी कहाँ देखा जाता है, वर्टिसोल्स में देखा जाता है। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन्स है, आप ज़रूर याद रखिएगा। और साथ में have high clay content, clay content of course ज़्यादा है। कौन सा ज़्यादा था, मॉन्टमोरेलोनाइट, वर्मिकुलाइट आपको बता ही दिया था। तो इसके अंदर क्ले कंटेंट 30% से भी ज़्यादा होता है, ये इंपॉर्टेंट बात है। अब क्ले कंटेंट ज़्यादा होने से क्या, कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी सीईसी जिसे कहते हैं वो ज़्यादा होती है। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी ज़्यादा होती है कि वो क्ले कंटेंट जितना ज़्यादा होगा पानी को उतना ही ज़्यादा वो होल्ड कर सकेगा। ओके, और साथ में न्यूट्रिएंट होल्डिंग कैपेसिटी भी ज़्यादा होती है। और साथ में इसकी प्लास्टिसिटी, मतलब इसको अगर हम कोई नई शेप देना चाहें तो वो भी प्लास्टिसिटी भी जो है वो कहीं ना कहीं इन्हीं सॉइल्स की ज़्यादा होती है। ओके, वैसे मॉन्टमोरेलोनाइट और वर्मिकुलाइट में अगर आपसे कोई पूछे कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी किसकी ज़्यादा होती है तो आप ज़रूर याद रखें, मैंने वर्मिकुलाइट वाले वीडियो में भी आपको बताया था कि vermiculites have highest cation exchange capacity, नहीं आप ज़रूर याद रखिएगा इनकी सबसे ज़्यादा होती है, है ना, मॉन्टमोरेलोनाइट से भी ज़्यादा होती है कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी। खैर, लेकिन इन सॉइल्स के अंदर सीईसी हाई होती है। नेक्स्ट अगर हम देख रहे हैं black colour is due to, इसमें काला कलर जो है वो किसकी वजह से, नाम काला है तो Black soil क्यों है, क्योंकि हम देख रहे हैं टिटानीफेरस मैग्नेटाइट, ये आप मिनरल का नाम याद रखें, टिटानीफेरस मैग्नेटाइट कंपाउंड्स की वजह से ये काली होती है। साथ में ह्यूमस, ऑफकोर्स ह्यूमस की वजह से भी ये सॉइल्स जो हैं क्या होती हैं, ब्लैक होती हैं। ठीक है, तो इन सारे पॉइंट्स को आप अपने कॉपी में नोट डाउन ज़रूर कर लें, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अलग अलग जगह से वास्तव में जब हम soils of India को पढ़ रहे होंगे तो उसमें भी इस तरह के कुछ पॉइंट्स आते हैं, तो वहाँ से आगे से पीछे से जहाँ से भी पॉइंट्स उठ सकते हैं, मैंने कोशिश करी है उन सभी को एक स्लाइड के अंदर ही रख दिया है ताकि आप इन्हें याद रख सकें एक ही जगह पर। ओके, अब नेक्स्ट हम बात करेंगे वगामी हाउस के अंदर ए का मतलब जो कि था एल्फीसोल, एल्फीसोल के बारे में बात करेंगे। ओके, तो चलिए फटाफट से नेक्स्ट अब soil order के बारे में बात करते हैं जो कि है एल्फीसोल। एल्फीसोल जो है वो रेड soil को रिप्रेजेंट करता है कहीं ना कहीं। तो इसके अंदर हम देखते हैं कि एक लाइन हमें जो याद रखनी है वो ये है कि characterised by the light coloured surface horizon. कैसे कैरेक्टराइज किया जाता है? लाइट कलर है ना, लाइट कलर मतलब उसमें ह्यूमस का कंटेंट कम होगा। तो लाइट कलर्ड सरफेस होरिजन से जैसे कि एग्जांपल लिया है ओक्रिक एपीपेडॉन। ओक्रिक, ओक्रिक में ओक्रस का मतलब मैंने आपको बताया था पेल, पेल मतलब फीका सा पड़ा हुआ रहता है, तो इसमें clay content, sorry humus content less than one percent हो जाता है, है ना। तो वो आपने अगर एपीपेडॉन वाला वीडियो देखा है तो आप शायद जानते होंगे। तो ओक्रिक एपीपेडॉन के बारे में मैंने बताया था। Over a clay enriched argillic endopedon, argillic endopedon के ऊपर देखा जाता है एल्फीसोल। तो इस लाइन को ही आप अच्छे से याद रख लीजिएगा कि आर्जिलिक एंडोपेडॉन के ऊपर हम देख सकते हैं एक ओक्रिक एपिपेडॉन जैसी कंडीशन देखी जा रही है, तो इसे हम क्या कह रहे हैं, एल्फीसोल कंडीशंस कह रहे हैं। ओके, किस तरह की soil को रिप्रेजेंट करती है ये, तो हम देख रहे हैं found as the red soils, ये समझ ही लिया आपने। कलर, लाल कलर इनका किस वजह से होता है, तो फेरस और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड्स जो होते हैं ना, तो उसमें भी पर्टिकुलर फेरस का कौन सा ऑक्साइड जो हमसे एग्जाम में पूछा जाता है, तो हम देखते हैं वो हेमेटाइट। हेमेटाइट तो फॉर्मूला आप लोग जानते ही होंगे कि F E two O four है ना, तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं कि हेमेटाइट जो है उसकी वजह से रेड कलर देखा जाता है। लेकिन दूसरी बात यह है कि डोमिनेंट मिनरल कौन सा है इसके अंदर, डोमिनेंट हेमेटाइट डोमिनेंट के रूप में नहीं आंसर करते हम। डोमिनेंट मिनरल अगर हमसे पूछेगा तो हम कहेंगे कि केओलिनाइट होता है, केओलिनाइट है ना, जो one ratio one non expanding है ना, उस तरह का बोलते हैं, तो वो केओलिनाइट यहाँ होता है डोमिनेंट मिनरल। हाईली वीदर्ड होता है, आ, ये जो हम देख रहे हैं एल्फीसोल है वो हाईली वीदर्ड है लेकिन हाईएस्ट नहीं है, इस चीज़ को भी याद रखें कि हाईली वीदर्ड है but less than ultisol and more than inceptisol. कि भैया Inceptisol से ज़्यादा वीदरिंग देखी जाती है एल्फीसोल में और एल्फीसोल से भी ज़्यादा देखी जाती है Ultisol में। तो क्या Ultisol के अंदर सबसे ज़्यादा वीदरिंग होती है? नहीं। दी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा, दी मोस्ट वीदर्ड soil और order जो है, the most weathered soil order जो है उसमें आपको याद रखना है Oxisols, जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो जो Oxisols है वो सबसे ज़्यादा वीदर्ड होता है, तो Oxisols से कम वीदर्ड हम Ultisol कह सकते हैं, Ultisol से नीचे Alfisols कह सकते हैं, एल्फी से इंसेप्टी देख सकते हैं। तो इसके ऊपर कई बार सीक्वेंस में एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप इसको ध्यान रखिएगा, है ना, ये लाइन जो है इसे याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कोई जोन की या soil order की, तो वो है गेलीसोल, गेलीसोल के अंदर ये गैलिक वर्ड से लिया गया है जिसका मतलब है फ्रॉस्ट चर्निंग। फ्रॉस्ट मतलब बहुत ज़्यादा ठंड हो रखी है, है ना, फ्रॉस्ट वाली कंडीशन। चर्निंग मतलब मिक्सिंग होती है, आपके पेट में भी चर्निंग होती होगी, है ना, कुछ ना कुछ खाते हैं हम लोग तो वो चर्निंग मतलब मिक्सिंग होती है, आपको ये वर्ड्स पता होंगे। तो चर्निंग का मतलब मिक्सिंग होती है। तो ये मिक्सिंग के लिए यहाँ पर्टिकुलर टर्म देते हैं हम क्रायोटर्बेशन। पीडोटर्बेशन के टाइम पे मैंने बताया था आपको कि क्रायो मतलब ठंड से रिलेटेड है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर कम हो जाए, और टर्बेशन मतलब मिक्सिंग होना है। तो ये कंडीशंस गेलीसोल में देखी जाती है, याद होना चाहिए। तो और साथ में परमाफ्रॉस्ट कंडीशंस भी देखी जाती हैं। परमाफ्रॉस्ट, परमानेंट फ्रॉस्ट मतलब जहाँ soil का टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस से हमेशा ही कम होता है तो उसे हम परमाफ्रॉस्ट कह देते हैं। तो वो कंडीशंस गेलीसोल को रिप्रेजेंट करती हैं। नो स्पेसिफिक होरिजन, इसमें किसी तरह का कोई स्पेसिफिक होरिजन नहीं है क्योंकि क्रायोटर्बेशन हो रहा है, एक तरह से मिक्सिंग हो रही है। नॉट फाउंड इन इंडिया, ये इंडिया में फाउंड नहीं होती। और साथ में रिसेंटली एडेड है ये, ध्यान रखिएगा, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि what are the recently added soil orders. तो उसमें सबसे पहला आपको याद रखना है गैलीसोल, और साथ में एक एंडीसोल भी होता है। एंडीसोल और Gelisol both are recently added soil orders. पहले दस ही कहते थे लेकिन बाद में दो और जोड़ दिए, गेलीसोल और एंडीसोल, और सॉरी हाँ एंडीसोल, ए एन डी आई वाला एंडीसोल। ओके, तो अब नेक्स्ट स्लाइड के अंदर कुछ और बचे हुए soil order के बारे में भी बात कर लेते हैं। ओके, तो चलिए वगामी के अंदर वी ए जी तक बात कर ली है, ए एम आई के बारे में और बात करते हैं। तो ए का मतलब है एरिडिसोल। एरिडिसोल का मतलब यहाँ लैटिन वर्ड एरिडस से लिया गया है। एरिडस, एरिडस का मतलब होता है ड्राई। एरिड कंडीशंस दिमाग में आते ही आपके रेगिस्तान आ जाना चाहिए, है ना, सूखी ज़मीन आ जानी चाहिए। Found in desert and the sandy soil, इसलिए हम कह रहे हैं कि डेजर्ट और सैंडी सॉइल्स के अंदर एरिडिसोल्स देखी जाती हैं। ठीक है, तो उस सॉइल्स को अल्टीमेटली हम एक तरह से एरिडिसोल के रूप में पढ़ते हैं। The soils remains dry for most of most part of the year. ये तो हम भी जानते हैं कि भाई इवेपोरेशन बहुत ज़्यादा होता है यहाँ पे, और हम देखते हैं कि ट्रांसपायरेशन, इवेपो ट्रांसपायरेशन ज़्यादा है प्रेसिपिटेशन से। बारिश आ कम रही है बल्कि पानी उड़ ज़्यादा रहा है, तो ऐसी कंडीशंस एरिड कंडीशंस की तरफ हमें लेके जाती हैं। और साथ में इसी वजह से हम देखते हैं एरिड कंडीशंस के अंदर आप जानते होंगे ज़मीन सॉल्टी होने लगती है। Due to the salt accumulation results in the development of salt accumulation से कौन से होरिजन्स बन जाते हैं, सैलिक, जिप्सिक और कैल्सिक। सैलिक जिसके अंदर सोडियम के सॉल्ट ज़्यादा होते हैं, जिप्सिक जिसके अंदर जिप्सम यानी C S O four dot two H two O gypsum ज़्यादा होता है, और कैल्सिक यानी जिसके अंदर हम देख रहे हैं कैल्शियम कार्बोनेट ज़्यादा होने लगता है। तो इस तरह के सॉल्ट जब ज़्यादा एक्यूमुलेट होने लगते हैं तो ऐसे होरिजन्स बनने लगते हैं। ओके, इस जात को भी आप ज़रूर याद रखिएगा, ये तीनों ही वर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं। और हम देख रहे हैं ऑल्सो नेम्ड एज, ये नहीं एरिडिसोल्स को ही desert soil, reddish desert soil, reddish desert soil, xeroxems, देखिए आपको हो सकता है दिखना आ रहा हो, काफ़ी फीका सा लग रहा है मुझे देखने में ये। सीरोजेम्स, रेडिश ब्राउन सोलेंट्स, सोलेंट्स, सोलनचाक, इन सब के बारे में अपन ने एल्केलाइन soil, सेलाइन soil, इन सब के बारे में अच्छे से बात कर रखी है। इन केस आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे ज़रूर देखिएगा कि रेडिश ब्राउन तो सोलेंट्स एंड सोलनचाक जो है इस तरह से भी इन्हें नाम दिए जाते हैं। क्यों? क्योंकि इनके अंदर सॉल्ट फॉर्मेशन हो रहा है। और साथ में डोमिनेंट मिनरल यहाँ जो होता है वो होता है illite. Illite two ratio one, non expanding, याद है आपको? नहीं याद है तो कोई बात नहीं, बट स्टिल याद रख लीजिएगा कि इलाइट जो है टू रेशो वन होता है, नॉन एक्सपेंडिंग होता है, जबकि वर्मिकुलाइट और मॉन्टमोरेलोनाइट दोनों ही एक्सपेंडिंग टाइप होते हैं। खैर अगर नहीं याद है तो अब इनको याद रख लीजिए कि यहाँ Aridisols में कौन सा डोमिनेंट है, इलाइट है, ठीक है। इससे पहले कौन सा था? केओलिनाइट था Alfisols में, और उससे भी पहले वर्मिकुलाइट में कौन सा था? मॉन्टमोरेलोनाइट और आ, हमने जो देखा था वर्मिकुलाइट, है ना, उसे याद रखें। क्लाइमेट कौन सी जगह पे बनते हैं? ये ऑफकोर्स एरिड और सेमी एरिड रीजन्स में बनते हैं। फटाफट से बचा हुआ मॉलीसोल और Inceptisol के बारे में भी बात कर लेते हैं, ओके। तो चलिए इस वीडियो के लास्ट orders के बारे में बात कर लेते हैं जो कि है मॉलीसोल। इस वीडियो के लास्ट है ना, क्योंकि अभी छः orders इस वीडियो में हो जाएंगे, छः अगले वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं उनकी। तो मॉलीसोल जो है उसके अंदर ये लैटिन वर्ड मॉलस से लिया गया है, जिसका मतलब होता है सॉफ्ट। तो सॉफ्ट सॉइल्स के रूप में आप इन्हें याद रखें। और कहाँ प्रेजेंट होती हैं ये सॉइल्स? तो these are soils of grassland vegetation. Grassland vegetation मतलब आप समझते हैं जहाँ ग्रासेस वाली कंडीशंस जो हैं, है ना, तो पेरेरी और ऐसे टर्म्स जो यूज़ की जाती हैं ना, तो ये ग्रासलैंड ग्रासलैंड वेजिटेशन के अंदर हम Mollisols देखते हैं। कहाँ होती हैं ऐसी सॉइल्स? तो semi arid to humid conditions के अंदर, है ना। रेगिस्तानी इलाकों में तो घासें उगेंगी नहीं, तो कहने का मतलब वहाँ ह्यूमिड कंडीशंस और सेमी एरिड रीजन्स के अंदर Mollisols देखे जाती हैं। सॉफ्ट ब्लैक और वेल स्ट्रक्चर्ड soil है, सॉफ्ट है, ब्लैक होती है क्योंकि ह्यूमस ह्यूमस कंटेंट इनमें ज़्यादा होता है। पिछले से पिछले वीडियोस के अंदर हमने मौलिक एपिपेडॉन के बारे में बात की है, जिसके अंदर हमने आपने जाना था कि हिस्टो वर्ड आया था, मौली मौलिक वर्ड आया था, मौलिक एपिपेडॉन, हिस्टिक एपिपेडॉन, ये सारे जो थे कहीं ना कहीं ऑर्गेनिक मैटर के एक्यूमुलेशन से रिलेटेड थे। तो मॉलीसोल में भी ऑर्गेनिक मैटर अच्छा होता है, ये याद रखना है आपको। और साथ में याद रखना है कि ग्रेन्युलर और क्रम्बी इनका स्ट्रक्चर होता है। वेल स्ट्रक्चर्ड के अंदर कौन सा अच्छा स्ट्रक्चर, तो ग्रेन्युलर और क्रम्बी स्ट्रक्चर होता है। Surface horizon high in organic matter, organic matter जिसमें हाई हो, और कौन सा ओरिजिन, तो मौलिक एपिपेडॉन आपको याद रखना है। वीडियोस में हमने कहीं ना कहीं बात करी है कि मौलिक एपिपेडॉन और अम्ब्रिक एपिपेडॉन दोनों मैंने आपको कहा था भाई भाई से ही होते हैं, कि उनके अंदर फ़र्क इतना सा होता है कि मौलिक के अंदर बेस सैचुरेशन पचास परसेंट से ज़्यादा होता है और अम्ब्रिक में पचास से कम होता है बेस सैचुरेशन। पिछले वीडियोज़ अगर आपने देखे नहीं हैं तो प्लीज़ उन्हें देख लीजिए, क्योंकि मैं पिछले वीडियोज़ पिछले वीडियोज़ बोल बोल के आपका सर पका देने वाला हूँ ना। तो नेक्स्ट अब देखेंगे हम, वो है इंसेप्टिसोल। इंसेप्टिसोल के अंदर जो है वो है लैटिन वर्ड इंसेप्टम से लिया गया है ये, जिसका मतलब होता है बिगिनिंग। तो ये ने soil फॉर्मेशन जब शुरू हुआ है, है ना, एकदम स्टार्टिंग भी नहीं कह सकते हम, लेकिन ये बिगिनिंग ज़रूर कह सकते हैं कि शुरुआती अवस्थाएं जो हैं हमारे soil फॉर्मेशन की, representing the early stages of soil formation, early stages हैं which is beyond that of entisol, लेकिन ये एंटीसोल से तो ज़्यादा ही डेवलप्ड है। एंटीसोल के बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे, लेकिन एंटीसोल का मतलब आपको पता होना चाहिए कि वो एकदम ही नहीं है, जो बिल्कुल डेवलप ही नहीं हुए, इसमें soil ओरिजिन बने ही नहीं है, वो एजोनल सॉइल्स हैं जिनके अंदर टाइम जो है वो लिमिटिंग फैक्टर था, जिसमें वो डेवलप ही नहीं हुआ है उनमें किसी भी तरह का ओरिजिन, तो वो एंटीसोल है जिसमें किसी भी तरह का ओरिजिन नहीं है। लेकिन ये भी नई नई सॉइल्स हैं, उनकी जितनी नई तो नहीं है, लेकिन बट स्टिल ये बिगिनिंग वाली स्टेजेस है जिनमें कुछ हम देखते हैं soil ओरिजिन्स डेवलप हो चुके हैं, है ना। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा समझें और याद रखें कि that of entisol but are still short of degree of development. नई नई शुरुआतें हैं, ज़्यादा अच्छे से डेवलप्ड नहीं है, तो शॉर्टेज है यहाँ पे डेवलपमेंट की, अच्छे से डेवलप्ड नहीं है, लेकिन स्टिल इसमें होरिजन्स तो देखे जाते हैं, ठीक है। तो अम्ब्रिक और इस तरह के मौलिक, इस तरह के होरिजन्स इसमें देखे जा सकते हैं, है ना। इंसेप्टिसोल के अंदर ये वाले याद रख सकते हैं आप। Clay accumulation can be seen, यहाँ क्ले एक्यूमुलेशन देखा जा सकता है, और मैंने आपको एपिपेडॉन वाले वीडियोस में नहीं, एंडोपेडॉन वाले वीडियोस में बताया था, और मैंने आपको एंडोपेडॉन वाले वीडियो में बताया था कि अगर क्ले एक्यूमुलेशन से जो सब ओरिजिन बन रहे हैं उनको आर्जिलिक कह दो, तो यहाँ क्ले एक्यूमुलेशन होता है लेकिन इतना भी नहीं होता है कि हम उन्हें आर्जिलिक कह देंगे। तो एक लाइन है याद रखनी है तो याद रख सकते हैं हम इसे, है ना। तो ये but argillic does not found, argillic horizon नहीं कहेंगे, होता है क्ले एक्यूमुलेशन लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं होता है कि इसे आर्जिलिक ही कह दिया जाए, ऐसी कंडीशन नहीं है। Dominant soil order of India, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिया का the most dominant soil order कौन सा है। बारह है, बारह में से कौन सा है? इंसेप्टिसोल है, अच्छे से याद रखिएगा ना। तो इंसेप्टिसोल को बहुत इंपॉर्टेंट हो, याद रखिएगा। और इंसेप्टिसोल आपको अगर आपसे ये पूछे कि soil कौन सी डोमिनेंट है इंडिया के अंदर, सबसे ज़्यादा soil इंडिया में कौन सी देखी जाती है, तो आपका जवाब आना चाहिए एलुवियल soil, जो मैंने यहाँ लिखा भी है। लेकिन आपसे पूछे soil order कौन सा डोमिनेंट है, तो आप कहेंगे इंसेप्टिसोल। क्यों होगा आपका ये जवाब होंगे, क्योंकि alluvial soils are examples of inceptisols, ठीक है। एलुवियल सॉइल्स जो हैं उन्हें हम एक तरह का एग्जाम्पल के रूप में समझ सकते हैं इंसेप्टिसोल के, और एलुवियल soil इंडिया में डोमिनेंट है, तो इसीलिए हम देख सकते हैं इंसेप्टिसोल को भी डोमिनेंट soil order के रूप में याद रखना है। ओके, तो इस तरह से हमने जाना मॉलीसोल और एंटी इंसेप्टिसोल के बारे में। अब आने वाले वीडियोस के अंदर हम हाउस जो बाकी है पूरा का पूरा ना, जिसके अंदर Histosol, Oxisol, Ultisol, Spodosol और लास्ट में कौन सा बचा, एंटीसोल, तो उसके बारे में भी अच्छे से बात करेंगे। तो छः और जो बचे हुए हैं और साथ में एक एंडीसोल के बारे में भी बात नहीं करी है, तो हाँ उनके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। ओके, इस वीडियो का जो भी कंटेंट है मेरी कोशिश है उसकी एक पीडीएफ फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो ताकि आप उसे डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकें। साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि इस वीडियो को लाइक करने से इस चैनल को तो सपोर्ट मिलेगा ही, साथ ही साथ इस चैनल के और भी जो वीडियोज़ हैं यूट्यूब आपको रिकमेंड करता रहेगा, तो आप इस चैनल से और अच्छे से जुड़ सकते हैं। साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर ज़रूर करें आप, और इसी तरह के वीडियोज़ के लिए जुड़े रहिएगा AGRICULTURAL STUDIES से।